Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं stock के plant के बारे में बात करूंगी, पर उससे पहले जो है कुछ बातें आपके साथ share कर रही हूँ कि अगर आपके winter flowering plant में फ्लावरिंग ख़त्म हो गई है या होने जा रही है तो आप उसमें जो है अपने उन प्लांट्स में दोबारा फूल कैसे लें। मैंने अपने प्लांट्स में ये काम करा है, इसीलिए मैं आपको भी बता रही हूँ कि आप जो है अपने प्लांट से दोबारा फूल ले सकते हैं। और सीड चाहिए तो उन फूलों को सूखने दें तो उनके जो है सीड बनते रहेंगे। तो चलिए फिर वीडियो जो है शुरू करते हैं। तो सबसे पहले चीज़ जो है, अगर आपके प्लांट्स में फ्लावरिंग ख़त्म हो गई है तो पूरी तरीके से पूरी तरीके से फ्लावर आकर अब ख़त्म होने शुरू हो गए हैं तो आप जो है उनकी प्रूनिंग कर दें। आप एक बार पूरी प्रूनिंग कर कर देखिए, वैसे भी आपका plant ख़त्म हो ही गया है और प्रूनिंग अगर आप करेंगे तो उसमें से जो है नई ब्रांचेस निकलेंगी और जब नई ब्रांचेस निकलेंगी तो उसमें और सारे फ्लावर जो हैं आएंगे। देखिए डाइंथस में मेरे लगभग सारी फ्लावरिंग ख़त्म हो गई है, कुछ फ्लावर मैंने छोड़ दिए हैं और मैंने इसकी पूरी तरीके से प्रूनिंग कर दी है। और यहाँ पर भी देखिए, इसमें जो है मैंने पहले सीड बनने के लिए ये छोड़े हुए हैं, पर अभी मैं सोच सोच रही हूँ कि इसमें एक बार और फ्लावर ले लूँ तो इसको मैं सब ऐसे ही काट दूँगी सारा। ये मेरे कैलेंडुला का plant है, तो इस तरीके से मैं जो हूँ अपने, पहले मैंने एक दो दिन पहले सोचा था इनके सीड बना लेती हूँ, पर मुझे लगा सीड तो बाद में भी बन जाएंगे। और अभी जो मैं इनसे और फ्लावरिंग लूँगी, क्योंकि मैंने रिसेंटली अभी अपने plant में खाद दिया है, वर्मी कंपोस्ट आपके साथ share भी करा था। और ये देखिए, ये मेरे डॉग फ्लावर हैं, इन इनमें एक बार पूरी फ्लावरिंग जो है ख़त्म हो गई है, मैंने आपके साथ share भी करी थी। और इसमें सबसे लास्ट में फूल खिला था और मैंने इसकी प्रूनिंग करी थी। देखिए नई ग्रोथ कितनी सुंदर आ रही है और दोबारा से मेरा plant जो है फूलों से भर गया है। तो ये सेकंड टाइम मेरे plant में जो है फ्लावरिंग हो रही है। और ये देखिए डेलिया का जो मैंने अपने मेरे फ्लावरिंग पूरी तरीके से ख़त्म हो गई थी तो मैंने इनकी जो है स्टेम बीच में से नीचे से काट दी थी। ये देखिए यहाँ से आप देख भी सकते हैं, इस तरीके से काटी थी तो साइडों से इसमें नीचे से नई नई ब्रांचेज निकल आई हैं और उनके अंदर जो है कलियां बनने लगी है। मतलब इतनी अच्छा मेरे को लग रहा है कि नई ब्रांचेस जो है अपने आप निकल आई हैं। मैंने इसको यहाँ से काट दिया था और इसके साइड से फिर से जो है अंदर मिट्टी से नई ग्रोथ स्टार्ट हो गई है और नई नई ब्रांचेस निकल रही हैं। अभी ये पत्ते हटा कर दिखाती हूँ, देखिए। और इस तरीके से, और जो भी एक्स्ट्रा पत्ते हैं, बड़े पत्ते हैं, वो सब मैं काटती रहती हूँ। और इसमें भी, इसमें कलियाँ छोटी आई हैं सेकंड टाइम फ्लावरिंग में, लेकिन plant अच्छे से चल रहा है। और इसको भी मैंने काट दिया था, ये मेरा येलो वाला है। और इसमें साइड में से दो ब्रांचेस आपको दिख भी रही होंगी। ये देखिए कितनी मोटी मोटी दो ब्रांचेस निकल आई थी और बीच में पीछे से वो कटी हुई है। और फूल भी देखिए कितनी बड़ी कली खिली है, आ रही है इसमें। और ये वाला तो मैं आपको दिखाती रहती हूँ, इसमें अभी तक फ्लावरिंग हो रही है। इसी तरीके से हर plant की आपने जो है इस टाइम पर कटिंग कर देनी है। वर्बीना मेरे वाइट वाले हैंगिंग बास्केट में लगे हुए थे, उसमें अच्छे से नहीं चल रहे थे, तो मैंने उनके पॉट जो है शिफ्ट करे हैं। और अब देखिए फ्लावरिंग इनमें भी कितनी ज़्यादा हो रही है। और जब फ्लावर ख़त्म हो जाएंगे मैं फिर से इनकी बंचेस जो है काट दूँगी, जो पुराने बंचेस होते हैं।
और जेरेनियम, इन सब में अभी फ्लावरिंग जो है स्टार्ट हुई है हमारे यहाँ। तो चलिए अपने टॉपिक पर आते हैं। stock के plant को जो है हम सर्दियों का सबसे सुंदर, मतलब सर्दियों के सारे ही plant बहुत सुंदर होते हैं, तो बहुत ही सुंदर फ्लावर होता है ये। और लगभग अक्टूबर से लेके अप्रैल के स्टार्टिंग तक ये बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करता है। और इसमें जो है आपको लगभग दो टाइप की वैरायटी देखने में मिल जाती है, एक डबल पेटल और एक सिंगल पेटल। ये जो आप देख रहे हैं पर्पल पिंक और ये बेबी पिंक कलर का, ये जो है डबल पेटल का है। और उधर जो मर्जेंटा वाला आप देख रहे हैं वो जो है सिंगल पेटल का फ्लावर है। ये डबल पेटल है। इसमें लगभग आपको यही वाले शेड देखने के लिए मिलते हैं, पिंक के सारे शेड मिलते हैं, वाइट मिलता है। तो इसी टाइप के कलर इसमें आते हैं। और फूल देखिए कितना सुंदर है। इसमें एक लंबी सी स्टिक निकलती है और उसमें ही फ्लावरिंग होती रहती है। पुराने फ्लावर नीचे से सूखते रहते हैं, उसके बगल से और स्टेम्स निकलती रहती है और फ्लावर आते रहते हैं। इसी तरीके से इसमें जो है फ्लावरिंग चलती रहती है। स्टार्टिंग में जो है इस plant की आ, आ, मतलब पिंचिंग इस plant को बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है। तो बहुत ही ये सिंगल पेटल का फ्लावर है और ये भी अच्छा लगा, पर मैं अगर कंपेयर करती हूँ तो मेरे को डबल पेटल वाले फ्लावर जो हैं ज़्यादा अच्छे लगे हैं सिंगल पेटल वाले के अकॉर्डिंग। और पिंचिंग आप इसकी ना करें, मैंने बताया पिंचिंग, क्योंकि ये plant जो है अपने आप ही बुशी होता रहता है। और इसको जो है friends मिट्टी जब भी, भी आप इसकी मिट्टी बनाएं तो बिल्कुल वेल ड्रेन मिट्टी बनाएं। और हर plant की आप वैसे तो वेल ड्रेन मिट्टी बनाएं तो खाद इसमें बराबर मात्रा में खाद, मिट्टी और रेत तीनों बराबर क्वांटिटी में लें। देखिए मैंने अपने plant को पानी दिया है, फिर भी मेरी मिट्टी ठीक है। इसको मॉइस्ट सॉइल पसंद है तो वाटरिंग आप इसका ध्यान से करें, मॉइस्ट रख के इसकी मिट्टी सूखने ना दे बिल्कुल भी। अगर इसकी मिट्टी सूख जाती है तो इसकी पत्तियां जो है नीचे की तरफ मुड़, तरफ मुड़ने लगती है, फिर plant जो है आपका स्ट्रेस में आता है। तो मिट्टी में आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा कोकोपीट भी ऐड कर सकते हैं। और पॉट बताती हूँ तो friends, पॉट आप इसमें मैक्सिमम छः इंच का लें, आठ इंच का भी आप ले सकते हैं। मैंने अपने दो plant ये आठ इंच के पॉट में लगाए हुए हैं और उससे कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। और दो plant ये छः इंच के पॉट में लगाए हुए हैं। तो हाइट इनकी लगभग उतनी है, फ्लावरिंग भरपूर दोनों में उतनी ही होती है। आप कितने भी साइज़ के पॉट में इसको लगाएं, मतलब मैक्सिमम इनके लिए बेस्ट जो रहता है छः इंच का पॉट रहता है। और आठ इंच के पॉट में भी आप लगा सकते हैं, उससे ज़्यादा बड़े पॉट में इसको लगाने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि फ्लावरिंग ये उतनी करेगा जितनी इसको करनी है। और जो है पिंचिंग, जो इसके फ्लावर हमारे डेड हो जाते हैं उनको आप ज़रूर हटाते रहें, क्योंकि फ्लावर हर plant में यही रहता है। फ्लावर जब डेड हो जाते हैं तो उनमें जो है सीड बनने लगते हैं, और जब सीड बनने लगते हैं तो plant अपनी सारी एनर्जी सीड बनाने में लगा देता है और उसकी जो है और ग्रोथ नहीं होती है और फ्लावर नहीं खिलते हैं। इसलिए आप जो है इनके फ्लावर जब स्पेंड हो जाते हैं उनको आप ज़रूर हटाते रहें। तो ये मेरा छः इंच का पॉट है और देखिए इनकी हाइट और आठ इंच वाले की हाइट जो भी आप देख रहे हैं, ये इनमें कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है।
लगभग इतने ही हैं और उतनी ही फ्लावरिंग इनमें हो रही है। अभी जो है पिंक वाले के थोड़े से फ्लावर मुरझा गए हैं, अदरवाइज़ बहुत ही सुंदर इसमें लगे हुए थे, क्योंकि मैंने ये जो है मेरे फुल धूप में रखे हुए थे। अभी मैंने इसको एक दो दिन पहले ही ऐसी जगह शिफ्ट करा है जहाँ पर इनको आधा दिन की धूप मिले। तो ये भी बात ध्यान रखिए, इस टाइम पर आप इनको ऐसी जगह शिफ्ट कर दें जहाँ पर इनको मॉर्निंग की सनलाइट मिले। और ये देखिए सिंगल पेटल वाले के जो है ये मैंने सूखे फूल हटाए नहीं थे, और सूखे फूल जब आप नहीं हटाते हैं तो इस तरीके से ये आप देख रहे हैं मोटे मोटे ये सीड बनने लगते हैं इसमें, और सिंगल पेटल में ही आपको ज़्यादा देखने के लिए मिलते हैं इस तरीके से, और इन्हीं के अंदर इनका सीड होता है। तो डबल पेटल वाले में तो मैंने ये नहीं देखा है कि सीड होता है, ये इसके सीड हैं ये देखिए, और यही स्टेम पे लगे लगे सूख जाते हैं। और इसी की वजह से जो मेरा सिंगल पेटल वाला प्लांट है उसमें फ्लावरिंग इतनी कम हो रही है। तो अभी मैंने वीडियो बनाने के लिए ये छोड़े हुए थे और अभी वीडियो बनाने के बाद मैं इनको सबको कट कर दूँगी। तो देखिए इस तरीके से, और फ्लावरिंग इसमें इसी की वजह से कम हो गई है। तो इस तरीके से आप बिल्कुल ध्यान रखिए, अगर आपको फ्लावरिंग लेनी है तो इन त, इस तरीके से जो फ्लावर ख़त्म हो जाते हैं वो आप हटाते रहें। और डबल पेटल वाले में मैंने ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं देखी है। और फर्टिलाइज़र फ्रेंड्स मैंने वही लिक्विड दिया था जो मैं हमेशा आपको बताती हूँ, और सॉलिड फर्टिलाइज़र जो अभी दिया है मैंने थोड़े दिन पहले वो भी आपके साथ share करा है। तो आप इस टाइम पर सॉलिड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, और उसके बाद आप चाहे तो लिक्विड दें। वैसे तो अब इनका सीज़न जाने ही वाला है अप्रैल तक, तो अभी मेरे प्लांट को तो वो फर्टिलाइज़र जो है उतना सफिशेंट है। और देखिए पेस्ट इस प्लांट में जो है लगता है, अब अगर आप ध्यान ना दें तो मिट्टी अगर आपकी अच्छी होगी तो जल्दी से कभी भी किसी प्लांट पर पेस्ट अटैक नहीं होगा। फिर भी मैं जो हूँ अपने प्लांट पर नीम ऑयल का स्प्रे जो है करती रहती हूँ। वही एक लीटर पानी की बॉटल में आप एक से दो एम एल नीम ऑयल डालें और उसमें आप चाहे तो सोप भी डाल सकते हैं एक चम्मच, और उसका स्प्रे जो है अपने सभी प्लांट पर करते रहें। वाटरिंग मैंने आपको बता दिया है, मिट्टी हमेशा इसकी मॉइस्ट रहनी चाहिए, सौगी बिल्कुल भी ना रहे। मिट्टी वही वेल ड्रेन होगी तो वाटरिंग का आपको ज़्यादा भी ध्यान देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आ, मतलब अगर आपकी मिट्टी वेल ड्रेन होगी तो पानी मिट्टी में आपके रुकेगा ही नहीं। सनलाइट इस टाइम आप सुबह की सनलाइट दें इसको बिल्कुल, सुबह की चार से पाँच घंटे की, उसके बाद दोपहर की सनलाइट ना रख, ना रख, मतलब दोपहर की सनलाइट में जो है ये ना प्लांट रह जाए। और प्रोपगेशन की बात करती हूँ तो फ्रेंड्स, प्रोपोगेशन से मुझे नहीं पता था सीड से ये प्लांट लगता है, कटिंग से सच में मुझे नहीं पता था ये प्लांट कटिंग से ग्रो हो जाता है। पर मेरे जो है एक प्लांट की कटिंग मतलब टूट गया था स्टार्टिंग में ही, तो मैंने जो है उसी की कटिंग नीचे अपने पॉट में लगा दी थी, देख भी पा रहे होंगे आप, और उसमें जो है अब नई ग्रोथ स्टार्ट हो गई है नीचे से। तो कटिंग से मैं कह सकती हूँ ये प्लांट लग जाता है। पहले मुझे नहीं पता था तो कटिंग मैंने लगा दी थी, वो डेड भी नहीं हुई थी कटिंग और अच्छे से चल रही है।
तो प्रोपोगेशन इसकी कटिंग से भी हो जाती है, सीड से भी हो जाती है। तो आई होप मेरी वीडियो फ्रेंड्स आपको अच्छी लगी होगी और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अभी तो आप इस प्लांट को नर्सरी से ना लाएँ खरीद कर, पर नेक्स्ट सीज़न के लिए आपको बता रही हूँ, बहुत ही सुंदर प्लांट है। आप अपने गार्डन में जो है इसको ऐड कर सकते हैं और सर्दियों में आप इसको ऊपर टेरेस पे भी रख, टेरेस पर भी रख सकते हैं। और अगर आपके यहाँ घर में जगह कम है तो आप जो है इस प्लांट को डेफिनेटली लाकर लगा सकते हैं, क्योंकि छोटे से प्लांट, छोटे से प्लांटर में ये जो प्लांट है बहुत अच्छे से भर भर के फ्लावरिंग करता है। Okay friends, thank you.